हेलो स्टूडेंट्स, क्या आप गांधी जी के बारे में जानते हैं? वो कौन थे, क्या करते थे, उन्होंने हमारे देश के लिए क्या-क्या किया है? नहीं? चलिए आज मैं आपको उनके बारे में कुछ बातें बताती हूँ। ध्यान से सुनना मेरी बातों को। क्या आपको पता है 2 अक्टूबर को आपके स्कूल की छुट्टी क्यों होती है? गांधी जी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में होती है। गांधी जी कौन थे? गांधी जी एक महान स्वतंत्रता सेनानी थे। उन्होंने देश को आज़ादी दिलाने के लिए कई प्रसिद्ध नारे लगाए, जैसे करो या मरो, अंग्रेजों भारत छोड़ो। उन्होंने कई आंदोलन भी चलाए, दांडी यात्रा, नमक सत्याग्रह जैसे। आपको पता है गांधी जी सत्य और हिंसा के पुजारी भी थे। चलिए आज मैं आपको उनकी सत्यता पर एक छोटी सी कहानी सुनाती हूँ, ध्यान से सुनना। पाठ पाँच, satya ka palan. महात्मा गांधी एक महापुरुष थे। उनका पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। क्या नाम था? मोहनदास करमचंद गांधी। उनका जन्म गुजरात के पोरबंदर में 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। कब हुआ था? 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर। उनके पिता का नाम करमचंद गांधी और माँ का नाम पुतली बाई था। गांधी जी बचपन में बहुत सीधे साधे थे। एक बार उनके नगर में एक नाटक मंडली आई। नाटक मंडली नाटक खेलने वाला दल। उसने श्रवण कुमार और राजा हरिश्चंद्र के नाटक दिखाए। मोहनदास ने भी इन नाटकों को देखा। उनके मन पर नाटकों का गहरा प्रभाव पड़ा। उन्होंने निश्चय कर लिया कि वे श्रवण कुमार को की भांति माता-पिता की सेवा करेंगे और राजा हरिश्चंद्र की तरह जीवन भर satya ka palan करेंगे। एक दिन विद्यालय में निरीक्षक निरीक्षण करने आए। निरीक्षक यानी कि निरीक्षण करने वाला, निरीक्षण यानी कि जांच या मुआयना करने वाला। मोहनदास की कक्षा में उन्होंने विद्यार्थियों को अंग्रेजी के पांच शब्द लिखने के लिए दिए। कक्षा के सभी विद्यार्थियों ने पांचों शब्दों को शुद्ध रूप में लिख दिया। केवल मोहनदास ही ऐसे विद्यार्थी थे जो केटल, केटल क्या है? केतली शब्द को शुद्ध रूप में नहीं लिख पाए थे। अध्यापक ने उनकी अशुद्धि को देखा। अशुद्धि मतलब गलत शब्द लिख देना।
उन्होंने मोहनदास को संकेत किया कि आगे वाले व्यक्ति की कॉपी देखकर गलती को सुधार ले। गांधी जी ने अध्यापक के संकेत को समझ तो लिया, पर माना नहीं। उन्होंने satya ka palan करने का निश्चय कर लिया था, इसलिए दूसरों की नकल करके अपनी गलती को सुधारना ठीक नहीं समझा। निरीक्षक के चले जाने पर अध्यापक मोहनदास पर बहुत क्रोधित हुए। उस दिन घर लौटकर मोहनदास ने अपने किए पर बार-बार विचार किया। उनकी आत्मा ने उन्हें नकल ना करने के लिए बधाई दी। उस दिन satya ka palan करने से उनके मन में सत्य के प्रति विश्वास बढ़ गया। विश्वास मतलब भरोसा। उन्होंने जीवन भर satya ka palan किया। देश को आज़ादी दिलाकर यह महापुरुष 30 जनवरी 1948 को सदा के लिए अमर हो गए। कब अमर हो गए थे? 30 जनवरी 1948 को। तो बच्चों, आपको ये गांधी जी की छोटी सी कहानी कैसी लगी? मुझे तो गर्व है कि मैंने गांधी जी के देश में जन्म लिया है। आशा करती हूँ आपको भी ये स्टोरी बहुत अच्छी लगी होगी। आप भी उन्हीं की तरह satya ka palan करेंगे।